लगेगा और कुछ सिख भी मिलेगी तो हम इस टार्ट करते हैं दोस्तों पायल हजार रुपे में आती है पर पैरों में पहनी जाती है और बिंदी सिर्फ एक रुपे की आती है उसे माथे पर सजाई जाती है इसलिए कीमत मायने नहीं रखता है दोस्तों उसका कृत्य मायने एक किताब घर में पड़ी गीता और कुरान आपस में कभी नहीं लड़ते और जो उनके लिए लड़ते हैं वो कभी उन दोनों को नहीं पड़ते नमक की तरह कड़वा ग्यान देने वाला ही सच्चा मीत्र होता है मीठी बात करने वाले तो चापुलूस भी होते हैं इतिहास गवा है कि आज तक कभी नमक में कीडे नहीं पड़े और मिठाई में तो अक्सर कीडे पड़ जाते हैं अच्छे मार्ग पर कोई ब्यक्ति नहीं जाता पर बुरे मार्ग पर सभी जाते हैं इसलिए दारू बेचने वाला कहीं नहीं जाता पर दूध बेचने वाले को गली गली और कोने कोने घर घर जाना पड़ता है और दूध वाले से बार बार पूछा जाता है कि पानी तो नहीं डाला पर दारू में खुद हाथों से पानी मिला करके पीते हैं वाहरे दुनिया औ के कोई नहीं जाएगा एक सत्य यह है कि अगर जिन्दगी इतनी अच्छी होती तो हम इस दुनिया में रोते रोते हुए नहीं आते मगर एक मीठा सत्य यह भी है कि अगर यह जिन्दगी बूरी होती तो जाते जाते लोगों को रुला कर नहीं जाते वाहरे मानों का लास को हाथ लगाता है तो नहाता है, पर बेजुबान जीव को मार के खाता है, यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगय है दोस्तों, जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीख मांगता है, वीचित्र दुनिया का कठोर सत्य, बरात में दुल्हे सबसे पीछे और दुनि को याद करना और मोंबत्ती बुझा कर जन्म दिन मनाना, नई सदी से मिल रही है दर्द फरी सोगात, बेटा कहता है अपने बाप से कि तेरी क्या है यवकात, पानी आखों का मरा मरी शर्म और लाज, कहे बहु अब सास से घर में मेरा राज, भाई भी करता नहीं भाई पर विश्वास, बहन पराई हो गई और साली हुई खासम खास, मंदिर में पूजा करे, घर में करे कलेश, बापु तो बोज लगे, पत्थर लगे गणेश, बचे कहां अवसेश हैं, दया धरम इमान, पत्थर के भगवान हैं, पत्थर दिल इंसान, पत्थर के भगवान को भर में भूखा बाप, तो दोश्टों ये है हमारी दुन्या,